कि है आप देख रहे हैं आपका चनल शेवजार वितायुष और बात करेंगे मार्केट्स के उपर बाजार देखें काफी तीजी से हमको नीचे जाते होए देखने को मिल रहे हैं और मार्केट्स में जिस तरही की गिरावट देखने को मिल रही है कह सकते हैं त्राहीमा मचा crash, सब कुछ जो भी देखे हम कह सकते हैं, शब्द है जो भी negative होते हैं, वो exact आज हम use कर सकते हैं, क्योंकि इस प्रकार की गिरावट है Nifty अभी close नहीं हुआ है, अभी almost 255 हो रही है और अभी video बना रहा हूं है, so अभी market 390 points नीचे है, 400 points के नीचे जा चुका है, 22,000 रुपे के नीचे Nifty अब trade करता हुआ देखने को मिल रहा है, और Nifty का chart देखके लगता है, कि Nifty में सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज़ हो रही है, जो है गिरावट Bank Nifty दोस्तों कह सकते हैं, बचा हुआ है क्योंकि आज expiry है, और overall करीबन 0.73% नीचे है, बट ऐसा लगता है कि दोस्तों कल Bank Nifty की भी बारी आजएगी, Bank Nifty भी ऐसा नहीं कि बहुत समय तक बचता हुआ नजर आएगा जिस तरीक से बाजार नीचे आ रहा है, लेकिन आज ये बात जरूर है कि Bank Nifty तब भी hold करता हुआ देखने को मिल रहा है, करीबन 0.69% नीचे है, और Bank Nifty में हम कह सकते हैं देखे, participation देखने को मिल रहा है, from HDFC Bank, Kotak Bank, तो जब दिगज देखे सारा देते हैं, तो जरूर देखे, index बच जाता है जो साफ साफ हमको देखने को मिल रहा है, कि Bank Nifty भी बचा हुआ है, लेकिन, जहां सबसे ज़्यादा गिरावट हो रही है, और जिसके कारण सबके portfolio के धज्जा उड़ चुकी है और जो मुनाफ़ा दीरे-दीरे करके accumulate किया गया था लोगों के द्वारा, आज हम कह सकते हैं कि वो मुनाफ़ा बहुत तीजी सब नीचे जाई रहा है, बड़ उसकी speed अपने आप पे इतनी जादा है कि कोई क्या करे, जी यहां बात कर रहा हूँ मिड-cap और small-cap कि तो mid-cap currently 4.62% नीचे और हर टिक के साथ दोस्तों mid-cap में जो गिरावट है वो और बढ़ती जा रही है ऐसा नहीं है कि कहीं भी कोई recovery का यहां पर आसार दिख रहा है, बलकि हम कह सकते बाजार लगातार अपने levels को यहां पर test करते वे निज़ा रहे है और लगातार गिरावट जो है वो यहां पर mid-cap में हो रही है करीबन एक महीने में अभी आप mid-cap देखेंगे तो 3.52% नीचे दिखता है, लेकिन ज़्यादा बेटर किया इसको compare करना अची है आपको अपने high से तो almost जो high था वो था 40,282 का और अभी 37,397 पे trade कर रहा है सब अब यह कि देखें mid-cap अपने उपरी से almost 10-11% से ज़्यादा हमको correct होता हुआ देखने को मिल चुका है और हाल सबसादा खराब तो small cap shares का है क्योंकि small cap में इस प्रकार की गिरावट देखने को मिल रही है कि almost 5% आज index down है 5% से ज़्यादा मैं कह सकता हूँ और यहाँ पर भी situation से में हर टिक के साथ दोस्तों जो index है वह और नीचे जादा जा रहा है 2000 points की जाद से जादा कि हमको गिरावट आज इस index में देखने को मिल रही है करीवन 42,998 का आज का high था और अभी आप देख सकते है 40,588 पे चल रहा है अभी 40,503 का दुस्तों अभी low बना है और जो इसका high यह वो 46,821 का है तो वहाँ से यहाँ पर भी हम कह सकते हैं कि almost 10-12% से जादा correction हमको देखने को मिल चुका है बलकि अगर इसके high से मैं एक बर try करते हैं इसको निकालने का तो almost आप देख सकते हैं तेरा person से जादा नज़र आता है तो इस प्रकार की देखिए बड़ी गिरावट हमको देखने को मिल रही है mid cap और small cap के अंदर बट ऐसा हो क्यों रहा है सबसे important question तो यह है तो कहते ना देखिए जब एक कुछ खराब होता है तो एक साथ खराब होता है एक साथ खराब खराब निकल के आती है exactly ऐसा ही हो रहा है सबसे बड़ी खराब खराब जो अभी निकल कर आ रही है वो क्या है वो यह है कि US की intelligence नहीं असेस किया है कि इंडिया और चाइना हो सकता है कि armed conflict में engage हो जाए अब यह खबर अपने आप में देखे बहुत जादा हम कह सकते हैं खराब है बगर निराशा वाली खबर है कि इंडिया और चाइना में conflict जो है वो बढ़ सकता है और armed conflict की बाहत हो रही है यह US intelligence ने assist करा है और इसके ओपर हम कह सकते हैं और रिपोर्ट भी जो निकल कर आई है उसके हसाब से जो US intelligence है उसमें assist किया है कि किस तरीके से नियू दिली और इसलामबाद inclined है to sustain the current fragile claim in their relationship following their renewable of the ceasefire along with the line of control in early 2021 तो लगातार हम कह सकते हैं कि देखे जो situation है वो थोड़ी सी अब खराब होती भी नज़र आ रही है इस प्रकार की खबर आ रही है अब जो खबर है देखे मैं उसको कितना सही मानू कितना गल्प मानू ये तो बात अलाग है लेकिन क्योंकि देखे ये US intelligence के तरफ से इस प्रकार की expectations है और ये खबर ऐसा नहीं किती है कि कोईसी एक एजिंसे ने report किया लगा तक अगर आप देखेंगे तो इस पर आप Indian Express ने कुछ कहा है Euro Asian Times ने कहा है Vion ने कहा है Times of India ने कहा है India Today ने कहा है तो अपना आप में देखें पर एक tension create करता है जब भी देखें कोई खबर निकल कराती है तो उसको ये देखें वाजार काफी खराब मानता है इंडिया जाने का relationship अभी भी अगर आप देखेंगे तो काफी जादा खराब ही है और इसके उपर ऐसे खबर निकल के आना करेंगे और एक mandatory disclosure आएगा for mutual funds which would be primarily look at stress testing in mutual funds will be out by March 15 ऐसे दोस्तों माधवी बुच ने साफसब कहा था मतलब जो चेव परसन है सेबी की उनके तरह साफसब कहा गया था कि अब stress test करने वाले उसमें चेक करेंगे कि किस तरीके से mutual funds यापर पैसा डाल रहे है तो purpose क्या होगा इसका purpose यही होगा कि किस तरीकिसे mutual funds schemes के अंदर exit कर सकते हैं from their underlying portfolio in case of a stress situation or redemption pressure कि mutual funds अगर एक बार बेचना चालू करेंगे तो आपको पता है कि बाजार में गिरना सुभाविक सी बात है जब बड़ी quantity में trade करते हैं तो इसका exact आपको pressure किस परकार कर देखने को मिलता है वो exactly अभी test हो रहा है हमारे बाजार उसी के कारण majorly देखे गरते पर नजर आ रहे है और यह अपना आप में देखे काफी situation खराब सी नजर आ रही है और 15 मार्च को याद रखिएगा stress test के result announce होने वाले so overall इसका हर एक mutual fund पर असर पढ़ता हुआ देखने को मल रहा है because वो बताएंगे disclosure देंगे कि कितने जादा उनके पास small cap और mid cap funds में numbers है और investors को aware करेंगे कि कि किस तरगी का possible outcome हो सकता है of investing in small caps and mid caps in a stress situation इस प्रकार कि हम कह सकते हैं यहाँ पर अपको यह testing की जा रही है और उसका ही में आप से देखिए simple simple असर पढ़ रहा है mid cap और small cap के अंदर दूसरे बाद दोसके सेवी का जो बयान निकल कर आ रहा है सेवी चीफ का specifically जो बयान निकल कर आ रहा है दूसरे यह कहा गया है कि अब जो valuation है वो off the charts है मतला valuations काफी expensive उनको नजर आ रही है small और mid cap stocks के अंदर और इसलिए उनका मानना है कि off the charts है और valuations जो है वो इस segment में काफी जादा ऊपर है तो हम यह कह सकते कि अगर overall इसका एक पूरी बात की जाए समझ जाए मूल निकाले जाए इस ख़बर का तो यह हम कह सकते कि सेवी जो है वो basically यहाँ पर डंडा चला रहा है डंडा किस पर चला रहा है डंडा चला रहा है दोस्तों यहाँ पर mid cap और small cap पे इसलिए जो पिटाई है वो बाजार के हमको देखने को मिल रही है बिकास सेवी no doubt देखिए mid cap small cap पे जब उनका बूलना चालू हो रहा है तो आप देख सकते किस प्रकार का यहाँ पर गिरावट नजर आ रही है बिकास यह आपको समझना पड़ेगा कि globally events कुछ भी खराब नहीं है अमेरिका के बाजार वबकल अच्छी तेजी देखने को मिली पर हमारे बाजार क्यों गिर रहे है reason simple है बिकास दोस्तों सेवी यहाँ पर action लेता हुआ नजर आ रहा है और इसे को देखते हुए आज क्या हुआ आपको पता है ICSA Prudential ने अपने पाँचवे mutual fund में भी inflow बंद कर दिया है small cap schemes के अंदर याँ इसका उतलब यह है कि कोई भी यहाँ पर inflow आपको देखने को नहीं मिलेगा ICSA Prudential का in the small cap schemes और basically जो यहाँ पर action लिया गया ICSA Prudential पहला इसा mutual fund है जिसने अपना discontinue किया subscription after savings later to MFI यह सब को पता है कि सबस्यादा पैसा अगर कही बना है किसी निवेशक का तो बना है small cap और mid cap के अंदर और small cap और mid cap के अंदर जहाँ पर दोस्तो पैसा बना है अगर कोई पैसा खीजना चालो करेगा तो obvious सी बात है वहाँ पर गिरावट देखने को मिलेगी जो exactly हमको देखने को मिल रहा है बहुत सार ऐसे fund आउसे ज़ेज़ दोस्तो जो अपना subscriptions small cap schemes के अंदर जैसे kotak हो गया निपॉन इंडिया हो गया SBI mutual fund हो गया टाटर mutual fund हो गया वो सब discontinue कर रहे है यह हम कह सकते हैं कि एक और सबसे बड़ी negative बात है जो हो रहा है क्योंकि ते कि गिरावट obvious सी बात है उधर ही आपको देखने को मिलेगी जहां पर सबसदा पैसा बना है और exactly यहां पर ही हमको गिरावट देखने को मिल रही है और exit हो का असर है exit वहाँ सो रहा है दोस्तो करने के डाल रहे है बट वहाँ से पैसा निकालते हैं जहां पर देखिए उनका पैसा बहुत अच्छा बना है और वहाँ से अपना मुनाफ़ा जो है वो बुक करते हैं सिंप्ली यहां पर हम कह सकते हैं यह जो दो बड़े कारण होगे लेकिन तीसरा बड़ा कारण क्या है तीसरा बड़ा कारण यह हो सकता है कि दोस्तो क्योंकि आप सबको बता ही है कि जल्द ही electoral जो bonds थे उनका data आने वाला है SBI ने data जो है वो basically यहाँ पर election commission को दे दिया है और ऐसा दोस्तों साफसा उनकी द्वारा बता दिया गया है कल honorable supreme court को और याद रखेगा 15 तारीक रखी गई है जब ECI को update करना पड़ेगा वो data according to data जो निकल कर आया उसमें यह बताया गया SBI के द्वारा कि करीबन 22,217 electoral bonds जो है वो basically दिये गए 2019 से 2024 के अंदर जिसमें से 22,030 को redeem किया गया है political parties के द्वारा अब ये बात धान रखेगा क्योंकि electoral bond को unconstitutional यहाँ पर करार कर दिया गया है तो इसके अंदर जो भी नाम निकल कर आएंगे वो नाम जानना जरूर देखें यहाँ पर सब चाहते हैं जहाँ पर आपको पता एक गिरावर्ट देखने को मिल रही है जिसकी अड़ानी茶 गृप, स्प्टिधुक्लिए अगर मैं बात करता हूँ तो आज अड़ानी गृप पर भारी गिरावर्ट देखने को मिल रही है और साथवा स्टेट सेशन था जब आप अढानी ग्रूप को गरते वे देखरें जिस तरीके से आपको पता ही है कि जो भी डेटा है उसमें जो एक नाम सब लोग समझते हैं कि आज सकता है इसलिए वहाँ पर आपको एक पहले से गीरावट देखने को मिल रही है पर यह देखे कोई गलत नहीं है यह आपको समझना पड़ेगा किसी को किसी political party को चंदा ऐसा नहीं कि पहले नहीं दिया गया हर हमेशा से दिया जा रहा है पर जरूर देखें बाजार है बाजार गिरावट कर सकता है जो exactly हमको देखने को मिल रही है इसके अलावा दोस्तों ज लोग अपना जो भी tax है वो पे करते है कोई advance tax है तो उसको pay किया जाता है इसलिए जो corporates है और institutional investors है वो अपना position liquidate करते है ताकि equity के अंदर जो भी उनका profit है वो बता सके balance sheet में डाल सके financial year के end में तो इसलिए March जब deadline होती है क्योंकि payment करना पड़ता है advance tax का so some corporates and investors में choose to sell equities to raise cash right क्योंकि अगर उनको advance tax pay करना है तो उसको वो ज्यादा तर देखे shares बेच के advance tax pay करते हैं तो इसलिए वो हमको देखने को मुल रहा है कि March का असर भी no doubt पढ़ता हुआने जाता है because यह financial year kind होता है और इसके बाद overall most days में मान जाते है कि गिरावाट हमको देखने को मिलती ही ह है तो यह दोस्तों कुछ बड़े कारण है बट आप सब के दिमाग में एक ही question होगा कि इन levels पर फिर क्या लेना चाहिए देखिए simple से बात है अभी wait and watch करें भी तो March का महीना खतम नहीं हुआ है तो इसलिए ज्यादा बैटर ही रहेगा कि देखे बाजार को जब तक देखे थंडा नहीं हो जाता है बाजार में आपको से लगता है कि हाँ एक recovery के संगे दिख रहे है तब तक wait करना चाहिए सबसे important यह है यह हो सकता है कि देखे एक dead cat bounce आ जाए अभी फिर वापीस बाजार और नीचे चल जाए तो इसलिए better है कि थोड़ा सा wait and watch करेंगे जब तक दे जाने से जादा important है बचाना और पैसा बचाना सबसे जादा ज़रूर है तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था hopefully आपको वीडियो बढ़या लगा होगा बाकि आप लोगों क्या लगता है कौन कौन से बड़े कारण है जिसके कारण और बाजार गर रहा है अगर यहां प